So hey guys, welcome back to channel. दोस्तों यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट अपडेट है आपके एग्जाम्स के लिए। सो बिल्कुल वीडियो पूरी एंड तक आप जरूर देखिएगा, साथ में इसको शेयर करिएगा एंड अगर आप चैनल पर नए हैं आप सब्सक्राइब करिए and hit the bell icon ताकि ऐसी सारी अपडेट्स आपको मिलती रहें। चलिए देखते हैं अनाउंसमेंट पे। अ, यहाँ पे ये है इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट और ये रही अपडेट। एग्जाम्स चल रहे हैं तो एग्जाम्स कैसे हो रहे हैं आप मुझे comment सेक्शन में बिल्कुल बताइएगा। जो अपडेट है ये observations of the candidates on the question paper of CA exams May 2023, आज की अपडेट है ICAI की, देखते हैं इसको। सो, अगर कोई भी क्वेश्चन पेपर में डाउट है कि क्वेश्चंस गलत है या इसमें कुछ डाउट है, कोई इशू है, बिल्कुल आप यहाँ पे कर सकते हैं मेल। मेल कहाँ पे करना है आपको, exam feedback at the rate I C I dot I N, यहाँ पे कर सकते हैं आप mail. And apart from this, अगर आप चाहते हैं भेजना बाई स्पीड पोस्ट, अगर आप इस डाउट को स्पीड पोस्ट के थ्रू भेजना चाहते हैं तो ये भी आप भेज सकते हैं। जो एड्रेस है ICAI का ये है additional secretary exams ICAI, ICAI Bhavan, Indraprastha Marg, New Delhi double one triple zero two. And यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट ध्यान देने की बात है। ध्यान देने की बात क्या है कि जो भी स्टूडेंट चाहते हैं कि उनके क्वेश्चंस, उनके डाउट को, उनके जो इशू हैं, इनको जो उन्होंने रेज कर रखा है उसको इंस्टीट्यूट अपने ऑब्जर्वेशन में ले, उसके लिए इनको क्या-क्या चीज़ें साथ में भेजनी होंगी, उनको कुछ डिटेल्स भेजने होंगे। ये डिटेल्स होंगे उनका नाम, स्टूडेंट का नाम, देन उनका रजिस्ट्रेशन नंबर, देन उनका रोल नंबर, उनकी email ID and mobile number. तो यहाँ पे ये कुछ चीज़ें हैं जो, अ, अपडेट इंस्टीट्यूट ने आज करा था। ये चीज़ें CA inter and CA finals दोनों स्टूडेंट्स के लिए है, तो चाहे आप CA inter में हैं चाहे ca finals में हैं, बिल्कुल आप यहाँ पे मेल कर सकते हैं, या अगर आप चाहें तो इसको बाई पोस्ट भी भेज सकते हैं। जो ये चीज़ें पहुँच जानी चाहिए, चाहे पोस्ट हो या आपकी मेल हो, ये पहुँच जानी चाहिए latest by twenty third of May 2023, 23 मई 2023 या उससे पहले पहले पहुँच जानी चाहिए। तो यहाँ पे ये अपडेट है कंप्लीट इंस्टीट्यूट की। वीडियो शेयर करिए, चैनल सब्सक्राइब करिए and hit the bell icon. Thank you so much and take care.